रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन के आलोचक एलेक्सी नवेलनी की मौत पर अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडन की पहली प्रतिक्रिया आई है, उन्होंने इसके लिए पुतिन को जिम्मेदार ठहराया है। अमेरिकी राष्ट्रपति ने शुक्रवार को कहा कि पुतिन के आलोचक और विपक्षी नेता एलेक्सी नवेलनी की मौत ने उन्हें चौंकाया नहीं है, बल्कि उनके अंदर गुस्सा भर दिया है। बाइडन ने नवेलनी के बारे में कहा, वो बहादुरी के साथ भ्रष्टाचार, हिंसा और पुतिन सरकार के सभी बुरे कामों के खिलाफ खड़े हुए थे। पुतिन ही नवेलनी की मौत के जिम्मेदार हैं। रूस के जेल अधिकारियों ने शुक्रवार को एलेक्सी नवेलनी की मौत की जानकारी दी है। वो सैंतालीस साल के थे। ऑनलाइन जारी किए गए एक बयान में कहा गया है कि चहलकदमी के बाद नवेलनी की तबीयत खराब लग रही थी। इसके कुछ देर बाद ही वो बेहोश हो गए और उनकी मौत हो गई। बयान में कहा गया है कि डॉक्टर तुरंत नवेलनी के पास पहुंच गए थे, लेकिन उन्हें बचाने के सभी प्रयास नाकाम रहे।